यदुवंशी सम्मेलन हुआ और इस सम्मेलन में केंद्रीय मंत्री nityanand rai अपनी शक्ति का प्रदर्शन किसे दिखा रहे हैं, राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव या फिर BJP को? नमस्कार, मैं श्वेता और आप देख रहे हैं News4Nation. Bihar में जाति आधारित गणना करवाई गई और जातीय सर्वे जब से निकलकर सामने आई है तब से लगातार अब जाति पर लोग वोट को अपनी ओर साधने की तैयारी में लग गए हैं। एक तरफ जहां BJP की बात करें तो BJP भी bihar की राजनीति में जाति को एक बड़ा मुद्दा बनाते हुए नजर आ रही है। दरअसल गोवर्धन पूजा के मौके पर यदुवंशी सम्मेलन का आयोजन किया गया और इस सम्मेलन का आयोजन केंद्रीय मंत्री nityanand rai ने किया। nityanand rai ने इस सम्मेलन में एक तरफ जहां राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव और तेजस्वी यादव पर जोरदार निशाना साधा, तो वहीं दूसरी ओर कहीं ना कहीं वो BJP को साफ-साफ दिखा रहे हैं कि अगर bihar की राजनीति में BJP को अपनी पकड़ मजबूत बनानी है तो nityanand rai उसके लिए एक बेहद बड़े नेता के तौर पर नजर आ सकते हैं, क्योंकि nityanand rai 14% यादव वोट बैंक को साधने के लिए तैयारियों में जो अभी से ही जुट गए हैं। सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास, ये मूल मंत्र पर चल रही BJP के निशाने पर अब इस बार Lalu Yadav की MY समीकरण है। इसमें भी एम के साथ वाई यानी यादवों के 14% से या ज्यादा वोट पार्टी की निगाह पर है। वैसे भी एनडीए के पार्टी रहे जदयू के महागठबंधन में चले जाने से कागजों पर भारतीय जनता पार्टी वोटों के समीकरण में पिछड़ते हुए दिखाई दे रही है। जयंती पुण्यतिथि में जो जातीय वोटों को साधने की कोशिश हर दल करता है, वो BJP के एक नए प्रयोग का यादव वोट बैंक में सेंधमारी के लिए गोवर्धन पूजा में यादवों के जुटान का जरिया ढूंढा है। साथ ही साथ 21,000 यादवों को BJP की सदस्यता दिलाकर राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव को चौंकाने वाला काम किया है। गोवर्धन पूजा पर यादवों के इस जुटान में जुटी BJP के बड़े नेता के जरिए यादव वोट बैंक की सेंधमारी का प्लेटफॉर्म तैयार कर रही है। इस प्रक्रिया के जरिए BJP आम आवाम के बीच अपनी सर्वे स्वीकृता की स्थापित करना चाहती है। BJP की ओर से यादवों को इस जुटान में धमक RJD सुप्रीमो और मुख्यमंत्री नीतीश कुमार तक की पहुंच गई है। गोवर्धन पूजा पर यादवों के इस भारी जुटान के बारे में यह भी कहा जा रहा है कि केवल महागठबंधन को धमकाने के लिए नहीं बल्कि अपनी ताकत को BJP के रणनीतिकारों का ध्यान आकर्षित करना चाहते हैं। ऐसी चर्चा है कि BJP अब यादव वोट बैंक के साथ ज्यादा मेहनत अति पिछड़ा और दलित मत को साधने के लिए कर रही है। BJP के भीतर ये सोच चल रही है कि यादवों का वोट तो Lalu Yadav के साथ ही रहेगा, इसीलिए इस मत के लिए बहुत मगजमारी करने की जरूरत नहीं है। चर्चा तो इस बात की है कि भाजपा के भीतर अब यादव नेता की बहुत पूछ नहीं हो रही है। यहां तक कि केंद्रीय मंत्री और पूर्व प्रदेश अध्यक्ष nityanand rai अब पावरफुल नहीं रहे। एक समय था जब BJP के इन्हीं प्रदेश अध्यक्ष भी बनाया गया था, पर यह भी यादव मतों का ट्रेंड नहीं बदल पाए। आज की स्थिति यह है कि संगठन में यादव समाज को सिर्फ एक पद दिया गया है। महत्वपूर्ण पद पिछड़े वर्ग और कुशवाहा समाज आने वाले सम्राट चौधरी को मिला है। पक्ष की कुर्सी सवर्ण को दिया गया है। विधान परिषद में नेता विरोध दल के कुर्सी अति पिछड़े वर्ग को मिला है। जातीय सर्वे के यादवों की जनसंख्या चौदह फीसदी से भी ज्यादा है। ये वोटरों की एक बड़ी संख्या की ओर भी इशारा करता है। वैसे भी BJP के भीतर कई ऐसे यादव नेता हैं जिन्होंने Lalu Yadav के रहते जीत हासिल की है। जातीय आधारित गणना की रिपोर्ट जब से सामने आई है तब से लगातार bihar की राजनीति में एक बार फिर से जातिवाद की राजनीति काफी ज्यादा सक्रिय हो गई है। MY समीकरण ये सब जानते हैं कि राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव की पार्टी RJD हमेशा से इस समीकरण को लेकर चली है, तो वहीं अब BJP के केंद्रीय मंत्री nityanand rai यादव वोट बैंक को साधने के लिए अब एक नई पहल की शुरुआत की है, जहां उन्होंने यदुवंशियों के सम्मेलन में यादवों को यह कहा है कि आपका जो वोट बैंक है वो BJP को आना चाहिए और इससे हमें कई ज्यादा लाभ भी होगा और हम bihar के विकास के लिए आपको काम करके भी दिखाएंगे। आने वाले दिनों में देखना होगा कि MY समीकरण जो राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव शुरू से लेकर चल रहे हैं वो उनके साथ रहता है या फिर BJP के इस नए खेल से वाई MY समीकरण बदलता है या फिर वहीं का वहीं रहता है। फिलहाल के लिए इस खबर में इतना है। तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहे News4Nation.